Hello everyone, I hope you all are doing well. My name is Deepa. अगर आपने Cape of Goodhope को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। इसराइल और हमास के वॉर जो हमें फ़िलहाल अभी के टाइम पे देखने को मिल रही है अक्टूबर के मंथ से 2023 में, वो काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट हो चुकी हैं। और इंडिया, इंडिया में अगर स्पेसिफिकली हम ट्रेड रूट्स की बात करें तो इंडिया, चाइना, एशियन कंट्रीज़ जितनी भी हैं, मलेशिया, थाईलैंड, जितने भी एशियन कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेगी, वहाँ पे एक नई रे ऑफ होप उभर के आ रही है फ़िलहाल के टाइम पे। इसराइल और हमास के वॉर में यहाँ पे आप अगर ट्रेड रूट को देखें तो पहले का जो रूट था वो रेड कलर में आपको दिख रहा होगा, और इन दोनों के वॉर के कारण यानी कि इसराइल और हमास के वॉर के दौरान रेड सी का जो रूट है उसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है अभी के टाइम पे, और आने वाले समय में ये कहीं ना कहीं जा कर के Asian Economy में हेल्प, हेल्प करने वाली है और करेंगी भी। 15% जो ट्रेड है, ग्लोबल ट्रेड है, वो ईस्टर्न और वेस्टर्न कंट्रीज़ के बीच वो सुएज कैनाल से होती थी इससे पहले, यानी कि इसराइल और हमास के वॉर से पहले। लेकिन जब से रेड सी को रूट वाटरवेज के तौर पर हम देख, देख रहे हैं, इस स्ट्रेट रूट को जब से आजमाया जा रहा है, तब से स्पेसिफिकली ऐसा बताया जा रहा है इकोनॉमिस्ट के द्वारा कि इस एशियन जो इकोनॉमीज़ है यानी कि Japan, South Korea, China, India, इन सारी कंट्रीज़ को जो है बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, इनकी बेनिफिट जो है और ज़्यादा बढ़ने वाली है। इससे पहले भी 2019 में इंडिया के ऊपर ऑपरेशन संकल्प चलाया गया जो कि पर्शियन गल्फ के ऊपर बेस्ड था। तो इस तरीके से हमें एक इकोनॉमिकल डेवलपमेंट देखने को मिल रही है एशियन कंट्रीज़ की। So I hope the session was useful to all. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then thank you so much and bye bye.